हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस Video में दोस्तों बात करेंगे Tata Motors एंड Zomato दोनों के ऊपर। तो ऐसे तो देखिए खबर कह सकते हैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट Tata Motors DVR से रिलेटेड है, बट नो डाउट दोस्तों इंपैक्ट Tata Motors पे भी आएगा। आज दोस्तों Tata Motors करीबन 1090 पर बंद हुआ, यानी 8.35 पॉइंट्स के आसपास की गिरावट हमको देखने को मिली, 0.76% का फॉल नजर आया। लेकिन जो खबर है दोस्तों वो है सबसे important related to Tata Motors DVR। Tata Motors DVR का आज करीबन 749 पर बंद हुआ, करीबन 30 पैसा के आसपास की गिरावट थी, 0.04% गिरा। और Tata Motors अब DVR के साथ क्या होने वाला है, बेसिकली Tata Motors DVR के शेयर्स जो है वो बेसिकली हमको ट्रेड होते हुए नहीं दिखेंगे कुछ दिनों के बाद। जी हाँ, मतलब Tata Motors DVR के शेयर्स दोस्तों जो है वो अब हमको आगे से ट्रेड होते हुए नहीं दिखेंगे। ये इंपॉर्टेंट बात है। क्यों नहीं होते हुए दिखेंगे? बिकॉज Tata Motors DVR के शेयर्स को Tata Motors के साथ अब बेसिकली हम कह सकते हैं यहाँ पर डिडक्ट कर दिया जाएगा और रिडक्शन, कैपिटल रिडक्शन की डेट जो है वो बेसिकली Tata Motors ने अनाउंस कर दी है। जी हाँ, Tata Motors ने यहाँ पे क्या कहा है, Tata Motors set September first as record date for share capital reduction. मतलब क्या है, ये ऐसा नहीं कि देखिए खबर आज निकल कर आई है और, अ, कुछ नई बात निकल कर आ गई। देखिए आपको याद होगा कंपनी ने पहले कह दिया था कि Tata Motors DVR को शेयर्स को हटाया जाएगा और जो Tata Motors DVR के शेयर होल्डर्स हैं उनको उसके बदले Tata Motors के शेयर्स बेसिकली दे दिए जाएंगे। तो बिल्कुल यहाँ पर जो कैंसिलेशन की बात थी वो कैंसिलेशन की बात अब कंपनी ने, अ, पूरे तरीके से डेट के साथ अनाउंस कर दी है। सो यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट बात क्या है, सो बेसिकली ये बड़ी बात है कि उन्होंने फर्स्ट सितंबर, याद रखिएगा पहली तारीख जो है वो रखी है, फर्स्ट सितंबर रखा है as the record date to determine eligible share holders for reduction of its share capital, the company announce on Monday. यानी एक सितंबर वो डेट है जिसमें रिकॉर्ड डेट लिख दिया जाएगा कि हाँ इस दिन के बाद से, ये बात ध्यान रखिएगा, जो नेम है शेयर होल्डर्स के वो रिकॉर्ड कर दिए जाएंगे। और इसके साथ होगा क्या, इसके साथ ये होगा जो कंपनी के जिसको हम बात करते हैं DVR या फिर ए ऑर्डिनरी शेयर्स, वो आगे चल के दोस्तों ट्रेड नहीं करेंगे। ये बात ध्यान रखिएगा, जिनके पास भी Tata Motors के DVR शेयर्स हैं उनको क्या मिलने वाला है। सबसे पहली बात तो share holders holding A ordinary shares will receive seven fully paid up new ordinary shares each with a face value of two in exchange for every ten A ordinary shares of the same face value held as of the record date. इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए आज आपके, आप एक DVR शेयर होल्डर है और आपके पास कंपनी के 10 शेयर है, किसके बात कर रहा हूँ मैं, Tata Motors DVR की। अगर आपके पास 10 शेयर्स है तो उसके बदले कंपनी आपको 7 शेयर्स देती हुई नजर आएगी, किसके, Tata Motors के। तो इस तरीके से दोस्तों कंपनी जो है वो बेसिकली शेयर रिडक्शन करेगी। अब आपको क्वेश्चन आ सकता है कि फॉर एग्जांपल मेरे पास तो 11 शेयर है, तो मैं क्या 9 शेयर्स और ख़रीदूँ? अगर आप खरीद सकते हैं तो खरीद लीजिए, अदरवाइज़ होगा क्या, जो दोस्तों आपका एक कंपनी का जो शेयर बच रहा है उसका दोस्तों कंपनी आपको पैसा दे देगी। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर अगर कोई सोच रहा है कि मेरा फिर तो नुकसान हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। देखिए कंपनी उसके बदले आपको प्राइस पे कर देती है, कंसिडरेशन दे देती है। ऐसा नहीं होता है कि आपको शेयर्स को अगर कैंसिल कर दिया गया तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, मिलेगा। बट बेटर क्या है, बेटर ये है कि प्रपोर्शन में शेयर ले लीजिए। अगर आपके पास 25 शेयर है तो 5 शेयर और बाय कर लीजिए, फिर 5 शेयर बेच दीजिए। अगर आपके पास दस शेयर है तो ठीक है, लेकिन दस से कम है तो डेफिनेटली आपको शेयर्स खरीदने पड़ेंगे। अगर दस से ज़्यादा है तो आप डेफिनेटली अपना काम कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर बेचना हो तो बेच दीजिएगा, अदरवाइज़ खरीदना हो तो खरीद दीजिएगा, ताकि आपका जो प्रपोर्शन है वो सही बैठ जाएगा, राइट। तो दस शेयर अगर आपके पास Tata Motors किसके हैं, DVR के, तो आपको सात शेयर मिलेंगे Tata Motors के। तो ये खबर निकल कर आ चुकी है। अब आपका क्वेश्चन हो सकता है कि कर क्यों रही है कंपनी। देखिए कंपनी ने साफ साफ कहा था कि वो कैपिटल स्ट्रक्चर को और ज़्यादा सही करना चाहती है, उसको स्ट्रीमलाइन में लाना चाहती है और कंपनी चाहती है कि शेयर होल्डर की वैल्यू और इन्हांस हो। इसलिए दोस्तों कंपनी ने पहले भी ये काम किया था, पहले ही ये रेलिवेंट शेयर होल्डर्स को बता दिया था, किया तो नहीं था बट बता दिया था कि हम ये करने वाले हैं, तो बिल्कुल आपको पता ही था। और अब दोस्तों डेट भी फाइनलाइज कर दी गई है। अब दोस्तों आते हैं अगली कंपनी पे जो है Zomato. Zomato आज करीबन पॉइंट फोर फाइव रुपीज़ के आसपास गिरता हुआ नजर आया, कह सकते हैं स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। शुरुआत काफ़ी बढ़िया देखने को मिली थी, 278 पर ओपन हुआ, 280 तक गया, बट ऑल ओवरऑल दिन के लो के करीब जाकर बंद होता है। 261 का लो था, 263 पर शेयर बंद हुआ। तो खबर क्या है दोस्तों टाटा सॉरी Zomato पे। Zomato पे दोस्तों ये खबर है, सबसे पहले आपको खबर बताता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने दोस्तों Video को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो खबर ये है दोस्तों कि जो एंटफिन सिंगापुर है वो बेसिकली Zomato के शेयर्स हमको कल बेचती हुई नजर आएगी। करीबन 408 मिलियन डॉलर के शेयर्स जो है वो ब्लॉक डील के जरिए कल बेचा जा सकता है। जी हाँ, ये खबर है। सो एंटफिन सिंगापुर क्या करने वाली है, कल शेयर्स बेचेगी। जो प्राइस है वो भी निकाल दिया गया है, बता दिया गया है। जो फ्लो प्राइस रखी गई है इस पूरी ब्लॉक डील की वो 251.68 पर शेयर जो है वो बेसिकली रखा गया है। तो एक बात ध्यान रखिएगा, अगर कल आपको Zomato में गिरावट देखने को मिलती है तो उसके पीछे का रीज़न है कि ये ब्लॉक डील जो है वो नज़र आ रही है। बहुत बार देखिए ब्लॉक डील के बाद शेयर चल भी जाता है, ऐसी बात नहीं है, और बहुत बार ऊपर ही खुलता है, because market को लगता है कि बहुत सही वैल्यू पर अगर ये ब्लॉक डील हो रही है तो फिर बाजार तेज़ी भी कर देता है। Because उसके बाद होता क्या है ना कि अगर एंटफिन सिंगापुर निकला है तो ऐसा तो है नहीं कि दोस्तों सिर्फ रिटेल ही खरीदने भागेंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो बड़े फंड्स हैं उनकी भी एंट्री काफ़ी बार देखने को मिल जाती है, तो ये एक पॉजिटिव ही माना जाता है। बट ठीक है, कल जो एग्जिट है वो हमको देखने को मिलने वाला है एंटफिन सिंगापुर का। ऑलमोस्ट 4.3% जो स्टेक है वो बेसिकली दोस्तों यहाँ पर एंटफिन रखता है Zomato के अंदर, और at this price the shares will be available for a sale at a discount of 4.6%, right. आज की जो क्लोजिंग प्राइस है उससे लगभग 4.6%, 5% आप कह सकते हैं डिस्काउंट पर ये जो ब्लॉक डील है वो होती हुई नजर आएगी। बस ध्यान रखिएगा, हमेशा ब्लॉक डील्स डिस्काउंट पर ही होती है, और जब कंपनी इतनी बड़ी ब्लॉक डील करती है तो उनको एक्सचेंजेस को जाना पड़ता है, because उसके बाद बैंकर्स भी नियुक्त होते हैं, जो एग्जैक्टली हुआ भी है। सेकंड दोस्तों जो खबर है वो डेफिनेटली Zomato के टारगेट के रिलेटेड है, और खबर ये है कि कंपनी के टारगेट्स को अब तीन सौ रुपये कर दिया गया। ऐसा क्यों किया गया? Because दोस्तों जो फूड डिलीवरी एग्रीगेटर है जिसका नाम ब्लिंकिट हम कहते हैं, तो ब्लिंकिट ने दोस्तों ये बताया कि जो उनकी जी एम वी है यानी ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू रक्षाबंधन के दिन ऑल टाइम हाई टच करती हुई नजर आई, ऑलमोस्ट 693 आरपीएम रहा, यानी राखी पर मिनट ऑर्डर रहे। ये दोस्तों बेसिकली जो ब्लिंकिट के सीईओ है अलबिंदर ढिंडसा, उनके द्वारा बताया गया। इसी कारण हुआ क्या दोस्तों, जो ब्रोकरेज फर्म है यूबीएस, उन्होंने टारगेट इंक्रीज कर दिया और टारगेट जो बढ़ा के कर दिया वो करीबन तीन सौ बीस रुपये कर दिया फ्रॉम 260 अर्लियर। उनका मानना है कि जो कंपनी की परफॉर्मेंस है of Zomato surprise positively, not only on the GMV growth in quick commerce but strong growth in the food delivery as well. So ये बेसिकली बताया गया, इसलिए हम कह सकते हैं कि स्टॉक का जो टारगेट प्राइस है उसको बढ़ाया गया किसके द्वारा, यूबीएस के द्वारा तीन सौ बीस रुपये कर दिया गया है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट खबर है, वो क्या है दोस्तों, स्विगी के बाद Zomato ने भी ग्रुप ऑर्डरिंग फीचर जो है वो बेसिकली लॉन्च कर दिया है। जी हाँ, ग्रुप ऑर्डरिंग फीचर पहले स्विगी में आता था, अब Zomato ने भी दोस्तों इसको लॉन्च कर दिया है। अब इसके अंदर होगा क्या, इसके अंदर दोस्तों दीपिंदर गोयल जो कंपनी के सीईओ उन्होंने बताया कि everyone can add to the cart seamlessly making ordering together faster and easier. मतलब अगर आपके फ्रेंड्स है तो आप सब अब चाहे तो दोस्तों यहाँ पर ऑर्डर कर सकते हैं साथ साथ फास्टर, और ये बताया कि everyone can order seamlessly, right. तो ये खबर है जो Zomato पर निकल कर आई, बट नो डाउट देखिए Zomato फोकस में रहता है। कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा देखिए बढ़िया स्टॉक ने प्राइस भी मतलब मूवमेंट भी दिखाया अपने आप में, इन्वेस्टर्स को बहुत अच्छा पैसा बनाया है। लास्ट छः महीने के अंदर 67%, तो पिछले एक साल के अंदर ऑलमोस्ट 200% शेयर चला है। तो अपने आप में तेज़ी से तो कोई डिनाई नहीं कर सकता जिस तरीके की तेज़ी हमको देखने को मिली है। बट बात यही है देखिए वैल्यूएशंस थोड़ी सी कंपनी के अंदर एग्रेसिव लगती है मुझे, बट आई थिंक वैल्यू किसको मिल रही है, आई थिंक वैल्यू जो सबसे बड़ी बात है Zomato को तो मिल ही रही है, बट आई थिंक कंपनी के ब्लिंकिट को जो भी ब्लिंकिट को भी नो डाउट एक बहुत बढ़िया वैल्यू जो है वो बेसिकली मिलती हुई नज़र आ रही है। मुझे ये साफ नज़र आता है बिकॉज जिस तरीके से ब्लिंकिट एक कंपनी के लिए बहुत अच्छा रेवेन्यू क्रिएट करने वाला सोर्स हो गया, एग्जैक्टली Zomato तो है ही है, प्रॉफिटेबल भी है, तो आई थिंक वो सारी चीज़ें, इसके अलावा कंपनी नए ऐप्स भी लॉन्चेस कर रही है, तो आप समझ सकते हैं कि कंपनी का जो कारोबार है वो काफ़ी तेज़ी से चलता हुआ नज़र आ रहा है, बढ़िया चलता हुआ नज़र आ रहा है, इसलिए शेयर होल्डर्स को वैल्यू क्रिएट हो रही है। तो दोस्तों इस Video में इतना ही था, होपफुली आपको Video बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। Thank you friends watching this video.